गाइस इस वीडियो में हम Pathanatomy के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसका नाम है pigments. ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और इस टॉपिक में हम इसका इस वीडियो में सिर्फ introduction समझेंगे। देखिए pigments क्या होता है, आप सभी जानते हैं। pigments का मतलब होता है कि कोई भी कलर्ड सब्सटेंसेस, ये नॉर्मल में भी हो सकता है, एबनॉर्मल में भी हो सकता है। नॉर्मल मतलब कि जो हमारे बॉडी में प्रेजेंट होते हैं एज अ मेलेनिन, ओके, और जो एबनॉर्मल फॉर्म मतलब कि pathological form, okay, pathological condition में हो सकते हैं। देखिए ये जो pigments होते हैं, अगर इसका क्लासिफिकेशन देखें तो दो टाइप में क्लासीफाइड होते हैं, एक्सोजीनियस और एंडोजीनियस। एक्सोजीनियस का मतलब होता है बाहर से आते हैं pigment, okay, outside the body, और एंडोजीनियस मतलब बॉडी के अंदर ही बनते हैं। देखिए जो एक्सोजीनियस पिगमेंट होता है, इसमें क्या होता है कि ये जो पिगमेंट होता है ये बाहर से आता है। तो इसका एग्जांपल अगर समझना है तो कोल या फिर कार्बन, ओके, लोग ऐसा माइनिंग में, कोल माइनिंग में काम करते हैं, ओके, वहाँ जो कार्बन से वो इंटरेक्ट करते हैं उससे उनको कार्बन एक पिगमेंट बाहर से मिलता है, ठीक है। देखिए अगर हम इसका मैकेनिज्म सिंपल शब्द में समझने की कोशिश करें तो देखिए कोई भी व्यक्ति कार्बन या कोल डस्ट को जब इनहेल करता है, उसको मैक्रोफेज ने लिया है, वो एल्वेलाई तक आया है, वहाँ मैक्रोफेज ने उस कोल को लिया है, कार्बन को, और वो लिम्फेटिक चैनल के थ्रू लिम्फ नोड में आ चुका है और वहाँ वो धीरे धीरे इकट्ठा होना शुरू हो गया है, ओके। तो कोल धीरे धीरे या कार्बन धीरे धीरे इकट्ठा हो जाएगा तो वो काला पड़ जाएगा और उसको बोलेंगे एंथ्राकोसिस। देखिए जो कोल माइनर में काम करते हैं वो ज़्यादा इससे ससेप्टेबल होते हैं, तो उनको ये जो पिगमेंट होता है, जो एक्सोजीनियस पिगमेंट जो बाहर से जैसे कार्बन ये सब हो गया मिलते हैं। तो इससे क्या होगा कि जैसे जैसे कार्बन एग्रीगेट होगा लंग्स में, वो वो फाइब्रोब्लास्टिक रिएक्शन कॉज करना शुरू करेगा और जिससे जो लंग्स होता है, जो पर्सन ओके अफेक्ट हुआ है, तो वो लंग्स धीरे धीरे काला पड़ने लगता है और उसको सांस लेने में भी तकलीफ होने लगती है, ओके, उसको एम्फाइसीमा होने लगता है। और ये जो सीरियस लंग डिजीज़ होता है जो कार्बन डस्ट से कॉज हुआ रहता है, उसको कोल वर्कर्स न्यूमोकोनियोसिस बोलते हैं। देखिए कोल वर्कर्स इसलिए बोलते हैं कि ये वर्कर कोल माइनर्स में काम करते हैं, तो ये चीज़ें, ये जो डिजीज़ होती हैं, ओके, न्यूमोकोनियोसिस, ये ज़्यादा होती है। देखिए न्यूमोकोनियोसिस का मतलब क्या होता है, सिंपल से अगर आपको समझना है तो इसका मतलब ये होता है ये नॉन नियोप्लास्टिक लंग रिएक्शन है। नॉन नियोप्लास्टिक मतलब देखिए नियोप्लास्टिक क्या होता है, नियोप्लास्टिक का मतलब होता है नया सेल प्रोड्यूस होना, तो ये नॉन नियोप्लास्टिक है, नया सेल प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, ठीक है। और ये बेसिकली होता है जब कोई भी व्यक्ति कोई भी डस्ट, मिनरल्स, कोई भी मिनरल्स हो, सिर्फ कार्बन ही नहीं, सिलिकॉन, एस्बेस्टोस, ओके, कोई भी जहाँ कोई भी मिनरल वाले फैक्ट्री में काम कर रहा है, अगर वो इनहेल करेगा उस मिनरल को, ओके, तो उसको न्यूमोकोनियोसिस हो सकता है, ठीक है। अब इसमें एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है कि देखिए ये डिपेंड होता है कि कौन सा ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक पार्टिकुलेट या कौन सा केमिकल या फिर कोई तरीके का वेपर फॉर्म में कंज्यूम किया है, ओके, या उसके लंग्स में आया है। जैसे फॉर एग्जांपल आप समझ सकते हैं, देखिए ये नॉर्मल लंग है, न्यूमोकोसिस लंग है, ओके। न्यूमोकोसिस मतलब कि जो कार्बन डस्ट या कोई भी मिनरल, भले वो सिलिकॉन या एस्बेस्टोस हो, वो लंग्स में आ चुका है, ओके, और यहाँ इकट्ठा होते होते वो काला पड़ चुका है, आप देख सकते हैं लंग्स में। अगर हम इसके एल्वेलाई को एक मैग्नीफाई फॉर्म में देखें तो देख सकते हैं आप इसके एल्वेलाई को, ओके, इसका एल्वेलाई काला पड़ चुका है, इस रीजन में इन्फ्लेमेशन हो चुका है और गैस एक्सचेंज में जो गैस एक्सचेंज की मात्रा होती है वो कम पड़ गई है, ओके, वो कम हो गई है। तो इस तरीके से जो ऑक्सीजन ट्रांसफ़र होता है वो भी कम हो जाएगा। ओके, तो ब्रीदिंग प्रॉब्लम एम्फाइसीमा होना शुरू हो जाती है। देखिए, इसका एक और पैथोजेनेसिस समझने की कोशिश करें कि ये जो न्यूमोकोनियोसिस होता है ये किस पर डिपेंड होता है। ये डिपेंड होता है कि कितना अमाउंट ऑफ डस्ट उस व्यक्ति ने कंज्यूम किया है, ओके, थ्रू एयरवे, ओके, और वो लंग्स में आया है। साइज़, शेप या बायोन्सी, ओके, उस पार्टिकल्स की, उस पार्टिकुलेट्स की, जो कोई भी पार्टिकुलेट्स हो सकता है, वो कार्बन हो, एस्बेस्टोस हो, सिलिकॉन हो, ओके, उसके साइज़ पर भी, उसके शेप पर भी निर्भर होता है। उसका पार्टिकल की जो सॉल्युबिलिटी है या उसका जो फिजियोकेमिकल रिएक्टिविटी है उस पर भी ये निर्भर होता है कि ये कितना सॉल्युबल है ब्लड में या नहीं है। ओके, ये इस पर भी डिपेंड होता है कि साथ में और कौन सा इरिटेंट उन्होंने कंज्यूम किया है, साथ में टोबैको स्मोकिंग करता भी है कि नहीं, वो भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। देखिए, ये जो न्यूमोकोनियोसिस होता है ये स्मॉल परसेंटेज में होता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है कि अगर ये स्मॉल परसेंटेज में ये पीपल को होता है, जो ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिजीज़ है, जो व्यक्ति इस फैक्ट्रीज़ में काम करते हैं एस्बेस्टोस या सिलिकॉन या कार्बन माइनर्स में, ओके, तो इनमें ये स्मॉल परसेंटेज में होता है। तो इसका मतलब ये बताया गया है कि ये एक जेनेटिकल प्रीडिस्पोजिशन होता है, मतलब जेनेटिकल प्री जेनेटिकली ये स्प्रेड होता है। ओके, न्यूमोकोनियोसिस होता है, इसके और भी बहुत सारे एग्जाम्पल, ये डिपेंड होता है कि कौन सा मिनरल इसने कंज्यूम किया है, तो उसके हिसाब से ये जो न्यूमोकोनियोसिस है वो डिफाइन किया गया है, जैसे सिलिकोसिस, एंथ्रेकोसिस, एस्बेस्टोसिस। ओके, ये तीनों लंग्स पर अफेक्ट होते हैं, लंग्स को एक तरीके से काला बना देते हैं, उसका एल्वियोलाई ब्लैक पड़ जाता है और प्रॉपर ऑक्सीजन एक्सचेंज नहीं हो पाता।